हेलो गाइस, मैं हूं अविनाश और आज मैं फिर से एक बार स्वागत करता हूं अपने YouTube चैनल sketchup Hindi पे। तो बेसिकली आज हम देखने वाले हैं bump map के बारे में। bump map कह सकते हैं या नॉर्मल मैप कह सकते हैं, ठीक है। तो उस चीज़ को आज हम सिर्फ देखने वाले हैं, ठीक है। तो v-ray के साथ हम इसे अप्लाई करेंगे और देखेंगे कि किस तरीके से ये रिएक्ट करता है, ठीक है। साथ में मैं आपको बताऊंगा कि ये bump map आप कैसे बना सकते हैं, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने क्या कर रखा है, एक रूम बना रखा है इस तरीके से एंड उसमें क्रिएट कर रखा है। अभी ये बिल्कुल प्लेन है। अगर मैं रेंडर करके इसे देखूं तो आप देख सकते हैं कि जो हमारा मेन हाइलाइटर वॉल है वो बहुत बिल्कुल प्लेन है, ठीक है। तो हम इस पे bump map अप्लाई करेंगे और उसका रिएक्शन देखेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले मैं bump map दिखाता हूँ कि एक्चुअल में bump map या नॉर्मल मैप होता क्या है, ठीक है। तो ये देखिए, आपने कई बार ये देखा होगा इस तरीके के कुछ इमेजेस जो हम v-ray में यूज़ करते हैं, ये एक्चुअल में bump map कहलाते हैं, ठीक है। तो इन्हें ही हम आज यूज़ करेंगे और देखेंगे इसे, ठीक है। तो चलिए अप्लाई करते हैं। सबसे पहले एसेट मैनेजर ओपन करते हैं, ठीक है, एंड मटेरियल में आते हैं। तो जो हमने वॉल पे मटेरियल लगा रखा है उसे पहले सेलेक्ट करते हैं। तो ये है हमारा मटेरियल, ठीक है। तो इसमें bump map आप देख सकते हैं यहाँ पे है। मैं इसका रिफ्लेक्शन, रिफ्रैक्शन कुछ भी चेंज नहीं कर रहा, मैं सीधा सिर्फ bump map को देखूंगा, ठीक है। तो आप इस पर क्लिक कीजिए, यहाँ पे देखिए नॉर्मल मैप है एंड उसके बाद यहाँ पे ये चेंज करने का ऑप्शन है। तो यहाँ से जाके आप कुछ भी सेलेक्ट कर सकते हैं, कुछ भी मतलब कोई सा भी bump map, ठीक है। क्योंकि ये सरफेस प्लेन है अभी, तो उस पर ये प्रॉपर तरीके से दिखेगा, ठीक है। तो सबसे पहले मैं क्या कर रहा हूँ, ये वॉल जो हमारा टेक्सचर होता है वो मैं अप्लाई कर रहा हूँ एंड उसके बाद इसे रेंडर करेंगे, ठीक है। तो इसके लिए हम सबसे पहले जाएंगे अपने मटेरियल में। आप देखेंगे यहाँ पे कि यहाँ पे आपका नीचे होता है bump map, ठीक है। ये बम्प, इसे आप ऑन कीजिए और उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे नॉर्मल, हो सकता है आपके पास यहाँ पे बम्प में ले आए, पहले आए, तो नॉर्मल की जगह, बम्प की जगह आप नॉर्मल सेलेक्ट कर लें और उसके बाद यहाँ से जाके बिट मैप को सिलेक्ट करें, ठीक है। मैंने यहाँ पे कई सारे रख रखे हैं, तो मैं दो तीन करके दिखाऊंगा और फिर उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि आप इसे बना कैसे सकते हैं अगर आपको किसी टेक्सचर का बनाना है, ठीक है। इसे मैंने सेलेक्ट किया, ओपन किया, बैक आए और आपको सिंपल रेंडर करना है। हालांकि आप देख सकते हैं यहाँ पे थोड़ा सा ये इसमें टेक्सचर दिख रहा है एडिट होते हुए, और यहाँ पे भी हम कोशिश करेंगे कि हमें दिखे, ठीक है। तो रेंडर करते हैं, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कि ये अभी भी उस तरीके से नहीं दिख रहा है, ठीक है। हो सकता है टेक्सचर छोटा आ रहा है, इस वजह से ये प्रॉब्लम है। तो इसके लिए आपको क्या करना है कि आप उसी के नीचे bump map के नीचे देखेंगे कि बाइंडिंग है, ठीक है। इसे ऑन कीजिए तो आप देखिए ये अपने आप आपको टेक्सचर की तरह दिखेगा। और इसमें जो और चीज़ें हैं बाइंडिंग के अंदर, यहाँ पे ऑटो की जगह टेक्सचर हेल्प कर सकते हैं, ठीक है। एंड उसके बाद इसे बंद कीजिए। अब जो ये है आप इसका साइज़ स्केल कर सकते हैं। जैसे अभी ये दस इंच का है तो मैं इसे क्या कर रहा हूँ, दो फुट का कर दे रहा हूँ ताकि थोड़ा टेक्सचर का साइज़ बड़ा हो जाए। विदाउट इसके आप एडिट नहीं कर सकते bump map को, ठीक है। तो वो चीज़ हम फिर से एक बार रेंडर करके देखते हैं। तो आप देख सकते हैं कि अब हमें ये प्लेन वॉल टेक्सचर वाली वॉल रख ली है प्रॉपर तरीके से, ठीक है। साइज़ अभी भी आपको छोटा बड़ा करना है कर सकते हैं जब आपने बाइंडिंग का यूज़ कर लिया है तो, ठीक है, इजी। अब मैं दूसरे और देखता हूँ एक दो, उसके बाद फिर हम इसे आगे हम अपना सीखने पे देखेंगे। तो आगे जाके मैं यहाँ से चेंज करता हूँ, इस बार मैं इसे यूज़ कर रहा हूँ और कुछ चीज़ें और हैं जो हमें देखनी है उसे भी हम देखते हैं। तो फिर से रेंडर करते हैं। तो आप देखिए ये प्रॉपर तरीके से जो हमारा कुशन लगता है या पफिंग जो हम कहते हैं वो करते हैं, वो इस तरीके से। लेकिन इसमें कुछ प्रॉब्लम्स है, जैसे कि आप देख सकते हैं कि ये एक लाइन जैसे सिंगल डॉट में दिखती है, दूसरा लाइन डबल डॉट में दिख रहा है। ये है इमेज की प्रॉब्लम। आप जब भी इस तरीके के नॉर्मल नॉर्मल मैप या या नॉर्मल किसी भी तरीके की फ़ोटो या bump map आप यूज़ कर रहे हैं तो वो सीमलेस होना चाहिए, मतलब आपका टेक्सचर सीमलेस होना चाहिए, नहीं तो वो इस तरीके से बिहेव करेगा, जैसे टाइल टाइल दिखना हो जाएगा या फिर इस तरीके का चेंजेस आएंगे उसमें, ठीक है। तो सीमलेस मटेरियल ढूंढना ज़रूरी है। और एक आध हम देख लेते हैं सेम, अगर मैं ब्रिक वर्क वाला देखूं इसे, तो ब्रिक वर्क को अप्लाई करते हैं एंड रेंडर करते हैं एक बार, तो आप इसे भी देख सकते हैं। अब हमें ब्रिक वर्क इस वॉल पे बहुत ही क्लियर तरीके से दिख रही है। अगेन स्केल करना है तो आप कर सकते हैं आप अपने टेक्सचर के मुताबिक, ठीक है। तो अब एक और चीज़ मैं दिखाता हूँ आपको। तो मैंने यहाँ पे कुछ और इमेजेस भी रखे थे, जैसे मैंने ये रखा था, इसका bump map बनाया था। अगर मैं इस इमेज को ओपन करके दिखाऊं, ठीक है, तो इस तरीके का, तो ये भी एक बार क्रिएट करते हैं। हालांकि आप देख सकते हैं जैसे ए ओ मैप हो गया हमारा, ठीक है, डिस्प्लेसमेंट मैप हो गया, नॉर्मल मैप हमें है ही, और स्पेकुलर मैप हो गया, ठीक है। तो ये सारे तरीके भी साथ के साथ बनाना हम सीखेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले इसका bump map यूज़ करते हैं ओपन एंड बैक आके रेंडर करते हैं, ठीक है। अगेन ये देखो ये बना तो है लेकिन स्केल छोटा है, तो मैं एक तो स्केल बड़ा करता हूँ और साफ क्लियर दिखाता हूँ आपको, ठीक है। तो आप देख सकते हैं ये बना। अगेन वो सीमलेस वाली प्रॉब्लम, जैसे ही इस लाइन में आप देखेंगे एंड यहाँ पे भी देखेंगे तो ये ओवरलैपिंग हो रही है, ठीक है। बाकी के बीच में दो तीन लाइन है जो सही है, तो सीमलेस इमेज ढूंढना आपकी नीड है, ठीक है। तो अब आते हैं कि हम ये नॉर्मल मैप बना कैसे सकते हैं। तो सेम मैं आपको पहले दिखाता हूँ। मैंने ये दो इमेज और निकाली है ताकि हम इसे भी अप्लाई करके देख सकें, साथ के साथ मैं भी एक्सपेरिमेंट करके देख सकूँ, ठीक है, क्योंकि मैंने इसे अभी तक नहीं देखा है। तो चलिए इसे जल्दी से बनाते हैं। उसके लिए आपको क्रोम पे आना है और यहाँ लिखना है क्रिएट नॉर्मल मैप ऑनलाइन। तो ये सबसे पहला ऑप्शन जो है मैं यहीं पे चला जाता हूँ, नॉर्मल मैप ऑनलाइन। तो आप देख सकते हैं इसे यहाँ पे इस तरीके से इसका इंटरफेस खुलेगा और सिंपल पहले वाले पेज पे क्लिक करना है और जहाँ भी आपने वो फ़ोटो रखी है उसे आप सेलेक्ट करते हैं। तो मैं इसे पहले सेलेक्ट कर रहा हूँ, ठीक है, या मेरे हिसाब से ये इमेज नॉर्मल है तो ये आएगा ही। मैं इसे सेलेक्ट कर रहा हूँ, ओपन, और उसके बाद आपको यहाँ पे करना है, ये देखिए साथ के साथ ही ये बन चुका है, आपको दिखेगा यहाँ पे थ्री डी में एंड यहाँ पे नॉर्मल मैप जो दिखता है। अब यहाँ पे दो चीज़ें हैं, एक डाउनलोड और एक ऑल है। तो डाउनलोड अगर आप करते हैं और मैं वहीं पे इसे सेव करूँ, ठीक है, तो इसका नाम देते हैं, ऐसे ही सेव करते हैं, नॉर्मल सेव। तो ये नॉर्मल मैप के नाम से सिर्फ एक इमेज सेव हुई है अभी, लेकिन अगर मैं ऑल सेव करता हूँ तो आप देखो नॉर्मल मैप वन आया तो मैं इसे सेव कर रहा हूँ। फिर उसके बाद इसने पूछा डिस्प्लेसमेंट मैप, क्योंकि पहले से इन नाम का है तो वन वन करके लास्ट में आ रहा है, ठीक है, और ये स्पेकुलर इमेज। तो ये चारों अपने आप आपको डाउनलोड होके मिल गए, ठीक है, सिंपल, बहुत ही इजी और आसानी से, ठीक है। तो अब आप देख सकते हो कि मेरे पास जो यहाँ पे पहले एक सिर्फ एक इमेज थी, अब उसके कई इमेज मिले हैं मुझे, जैसे ये, ठीक है, ये एम्बिएंट ओ एओलाइट हो गई, और उसके बाद ये हमारी डिस्प्लेसमेंट मैप हो गई, ये नॉर्मल मैप हो गया, एंड ये फाइनल स्पेकुलर मैप। तो हमें चाहिए अभी सिर्फ bump map, तो हम नॉर्मल मैप या bump map, तो हम उसे यूज़ करेंगे, ठीक है। मैं ब्राउज़र को बंद कर दे रहा हूँ अभी। तो अब मैं यहाँ पे यूज़ करने वाला हूँ जो अभी हमने एडिट किया, ठीक है, सिंपल। उसका जो bump map है, ये ये दो डाउनलोड हुए थे, तो इन दोनों में से कोई सा भी आप सेलेक्ट कर लीजिए, ओपन कीजिए एंड उसके बाद हम इसे रेंडर करेंगे, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कि ये बिल्कुल कितने आसानी से हो चुका है, ठीक है। अभी भी ये सेम अगेन सीमलेस दिख रहा है काफ़ी हद तक, लेकिन मैं चाहता हूँ कि एक सिंगल उसमें निकालूँ। तो ये देखिए मैंने इसे सिंगल एक उसमें सेट किया है, तो अब इसे मैं रेंडर करता हूँ, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कि ये बिल्कुल किस तरीके से आपको साफ दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं एक बार मैंने फिर से इसे रेंडर किया, एडिट किया है एंड उसके बाद इसे रेंडर करते हैं, ठीक है। तो रेंडर करने के बाद आप देख सकते हैं, तो आप देख सकते हैं कि अब ये कितना क्लियर एंड सेम जो इमेज है उसकी तरह दिखना स्टार्ट हो गया है। मैं साथ के साथ इमेज को भी लाता हूँ तो आप देख सकते हैं कि ये बिल्कुल सेम इस तरीके से चीज़ें दिख रही हैं, जैसे ये यहाँ पे है, ठीक है। और चीज़ें थोड़ा स्केल की वजह से ऊपर नीचे हो सकता है, लेकिन आपको प्रॉपर चीज़ें दिख रही हैं, ठीक है। तो आई होप कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड कमेंट में अपनी राय ज़रूर दें। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।